Hello everyone, I am Anshu Agarwal और आज हम लोग बहुत अच्छा क्वेश्चन करने वाले हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से। लास्ट ईयर ये CAT 2023 स्लॉट 3 में आया था और लोगों ने, कई लोगों ने तो इसको देख के छोड़ दिया था कि काफ़ी टफ होगा, लेकिन अगर आप इसमें 10 मिनट्स अप्रॉक्स देते, 10 टू 12 मिनट्स, तो क्वेश्चन सिंपल था, इसमें आपको दिमाग नहीं लगाना था, सिर्फ कैलकुलेटिव था। और अगर कैलकुलेटिव होकर बिना दिमाग लगाए क्वेश्चन हो रहा है तो देखो ट्वेंटी, अ, फाइव थ्री से फिफ्टीन मार्क्स आपके आ जाएंगे और CAT में ये आपके आराम से 90 प्लस परसेंटाइल दिलवा देगा एल आर डी आई में। इसलिए क्वेश्चन करना था। अब मेरे वीडियो से आप सॉल्यूशन देखना कि कैसे करना है इसका, ठीक है। और ऐसे ही अगर आपको बहुत टफ से टफ क्वेश्चन के इजी सॉल्यूशन चाहिए हो, चाहे CAT है सेट किसी के भी हो, मेरे चैनल की प्लेलिस्ट पे चले जाओ, आपको क्वांट के भी मिलेंगे, DI L R के भी मिलेंगे, और अब तो मैंने आर सी भी चालू कर दिया है, ठीक है। और हाँ, कोर्स खरीदना हो तो हमारी वेबसाइट पे जाके आप परचेस कर सकते हो। और हाँ, वीडियो पसंद आते हो तो चैनल को यार सब्सक्राइब तो करो कम से कम, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। An AC company has 4 dealers, D1, D2, D3, D4 in a city. It is evaluating sales performance of these dealers, है ना। 2 टाइप्स ऑफ वेरिएंट हैं इसके, स्प्लिट और विंडो एसी है, ठीक है। This variant can be either inverter type, non inverter type, it is known that, ठीक है। अब देखो, एक हमें क्या होता है, हर बार टेबल बनानी पड़ती है, ठीक है। तो अगर मैं एक टेबल बना लूँ तो देखो, एक तो बनेगी डीलर के हिसाब से, डीलर कितने हैं, एक है इसके पास डी वन, एक है डी टू, एक है डी थ्री और एक है डी फोर, ठीक है। एक, एक लंबी सी हम टेबल बना लेते हैं। एक बार बताऊं, टेबल की फॉर्मेटिंग सही कर ली तो फिर कोई भी क्वेश्चन टफ लग ही नहीं सकता। अब देखो हमारे पास कौन सा एसी है, विंडो है, है ना। अच्छा, इसमें एक इन्वर्टर है, एक नॉन इन्वर्टर है, और इसका टोटल भी लिख लेते हैं कि टोटल ये कितने हैं। जितनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन मैं भर पाऊंगा उतना अच्छा है। फिर एक मेरे पास स्प्लिट एसी आ जाएगा। स्प्लिट एसी में भी इन्वर्टर होगा, नॉन इन्वर्टर होगा, और इसमें टोटल कितना होगा ये, ठीक है। ज़्यादा कुछ किया ही नहीं, जो उन्होंने बोला वो हमने कर दिया। अब बोल रहे हैं 25% विंडो वेरिएंट है, है ना, एंड रेस्ट स्प्लिट। अच्छा, 25 है नहीं, अगर मान लेता हूं मैं 25x इसको ले लूं तो ये मेरा कितना हो जाएगा, 75x। ज़्यादा दिमाग लगाएंगे ही नहीं, जो जो बोलते यार वो, वो लिखते आएंगे। अब while the rest split variant among the inverter AC 20 window है। अच्छा, इन्वर्टर में बोल रहा है 20%, यानी इन्वर्टर एसी अपन 100 वाई मान लें, तो ये बोल रहा है 20 वाई ये है, तो फिर 80 वाई ये हो जाएगा।
ठीक, अच्छा ध्यान से देखना, अब नॉन इन्वर्टर कितने हो जाएंगे, छोटी सी जगह में अगर मैं लिखूं ये twenty five x minus twenty Y हो जाएगा। सिमिलरली ये क्या हो जाएगा, seventy five x minus eighty Y. ठीक है, लिख के रखो, भले ही जरूरत नहीं पड़े तो कोई बात नहीं। अब आगे बढ़ते हैं। Every dealer sold at least two window AC, कम से कम दो तो भेजे, बेचे गए विंडो एसी, यानी ये वाली जो हर डीलर के लिए होगा ग्रेटर देन और इक्वल टू 2 होगा। हर डीलर को टोटल दो विंडो एसी तो बेचनी है। D one sold thirteen inverter AC, चलो कुछ तो दिया। डी वन ने थर्टीन इन्वर्टर एसी बेचे। अच्छा देखो, अब डीलर के हिसाब से भी इन्होंने थोड़ा सा गेम किया है, ठीक है। डी वन का अपन को ये नहीं बताया कि विंडो में इन्वर्टर बेचा है कि वो, ठीक है। तो एक हम यहाँ पे ऐसे लिख लेते हैं डी वन, फिर D two, D three, D four. D one ने इन्वर्टर कितने बेचे हैं, थर्टीन। नॉन इन्वर्टर देख लेंगे, ऐसे ही डी टू का अगर कुछ देगा तो वो लिख लेंगे, डी टू का नॉन इन्वर्टर लिख लेंगे, डी थ्री का अगर इन्वर्टर देगा तो वो लिख लेंगे, इसका नॉन इन्वर्टर देगा तो लिख लेंगे, सिमिलरली डी फोर का अगर इन्वर्टर देगा तो लिख लेंगे, नॉन इन्वर्टर लिख लेंगे, ठीक है। तो डी वन का इन्वर्टर पता है। Well D three five non inverter, D three ने फाइव नॉन इन्वर्टर बेचे, ठीक। आगे जरा जो जो पॉइंट होते हैं टिक लगाते जाओ ताकि हमें पता चल जाए कि क्या क्या हो गया। Total six window non inverter ACs, देखो यहां से इन्होंने इंफॉर्मेशन ऐसी दी जिससे मैं अपना चार्ट भर सकता हूं। सिक्स क्या है, window non inverter AC, non inverter window है सिक्स, ठीक है जी सनमाई। Thirty six split inverter AC, thirty six है split inverter AC, split inverter है थर्टी सिक्स। देखो यहां से इसने बहुत कुछ बता दिया, यानी एट्टी वाई की वैल्यू है थर्टी सिक्स, ठीक है, ध्यान से देखना, एट्टी वाई की वैल्यू है thirty six, four twenty Y की वैल्यू निकाल लूं फोर से डिवाइड करके तो आ जाएगी नाइन, क्योंकि ट्वेंटी वाई मैंने क्यों निकाला, क्योंकि ये था ट्वेंटी वाई, ये हो गया नाइन, यानी नाइन विंडो एसी होंगे, ये सिक्स, यानी टोटल होगा ये हमारा फिफ्टीन, टोटल फिफ्टीन, यानी विंडो एसी टोटल हो गए फिफ्टीन। अगर विंडो एसी फिफ्टीन है, अब ध्यान से देखना ट्वेंटी फाइव एक्स की वैल्यू फिफ्टीन हो गई है ना, और हमें क्या निकालना है, स्प्लिट भी हम निकाल लेंगे जो कि सेवेंटी फाइव एक्स है, तो ट्वेंटी फाइव थ्री सा होता है सेवेंटी फाइव, मतलब 45 हमारे पास हो जाएंगे स्प्लिट एसी। स्प्लिट एसी कितने हो जाएंगे? 45। तो यहां पे मैं लिख लेता हूं 45। अच्छा, 36 प्लस 9 45 होता है, है ना। ये आ गया पूरा हमारा एक विंडो और उसका तो हमें पता चल गया। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत उम्मीद है नहीं होगी। आगे पढ़ते हैं। ठीक है, अब यहां से इसको हटाना है तो हटा सकते हो, इसको हटाना है तो हटा सकते हो। ये था 15 और ये था 45, और इंडिविजुअल भी कितने कितने हैं ये हमें पता चल चुका है। ठीक है, थर्ड पॉइंट भी हो गया। Fourth, the number split AC sold by D one twice the number of window AC sold by it. अब स्प्लिट एसी जितने डी वन ने बेचे हैं, स्प्लिट एसी है ना, डी वन ने जितने बेचे, twice the number of window AC sold by it, यानी अगर ये एक्स बेचा है इसने तो ये इसने टू एक्स बेचा होगा डी वन ने, यही कहना चाह रहा है कवि। ठीक है, अच्छा डी वन से रिलेटेड और कोई पॉइंट अभी हमारे पास नहीं है, है ना। अब डी वन ने 13 इन्वर्टर एसी सोल्ड किए थे, तो 13 है, अभी उस 13 का मैं नहीं निकाल सकता कुछ भी, लेकिन हाँ ये एक्स है वो टू एक्स हो जाएगा, इतना पता है। चलो जब आगे पता चलेगा तब की तब देखेंगे, या जब दिमाग लगाने की बात आएगी आखिरी में लगाते रहेंगे। D three and D four sold equal number of window AC. D three और डी फोर का बोलना equal number of window AC है, यानी ये अगर वाई है तो ये भी वाई है। And this number was one third the number of similar AC sold by D two. One third है मतलब ये होगा थ्री वाई। अब अभी ध्यान देना, ये जो y और x की वैल्यू कम से कम दो होनी चाहिए, तो ये three Y four Y five Y हो गया है ना। ध्यान से देखना, y y को सिर्फ ऐड कर रहा हूं, फाइव वाई हो गया, इधर लिख देता हूं छोटू सा। अब y की वैल्यू वन ले नहीं सकता क्योंकि कम से कम दो एसी बेच रहे हैं विंडो, टू ले लूंगा तो टेन आ जाएगा, थ्री ले लूंगा तो फिफ्टीन हो जाएगा, लेकिन फिर एक्स जीरो हो जाएगा। तो y ना मैं वन ले सकता हूं ना थ्री ले सकता हूं, बचा टू, y को ले लो टू, तो y to हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा टू, ये क्या हो जाएगा टू, और ये टू थ्री जा सिक्स, ये टेन हो गया, यानी x आ जाएगा हमारे पास फाइव। x अगर फाइव आ गया तो टू एक्स क्या आ जाएगा टेन। इसे भरे जाते हैं। देखा एक पॉइंट से कितनी सारी चीजें सॉल्व हो गई।
फिफ्थ पॉइंट से पूरा एक प्रकार से सेट आधे से ज़्यादा सॉल्व हो गया, ठीक है। आगे पढ़ लेते हैं sixth point, D two and D three were only ones who sold window non inverter AC. अच्छा बोले डी टू और डी थ्री ही थे ऐसे जिन्होंने विंडो नॉन इन्वर्टर बेचा है, मतलब इसने नहीं बेचा और इसने नहीं बेचा, इसने नहीं बेचा यानी इसका फाइव टोटल है, यहाँ पे पूरा फाइव आ जाएगा, और इसका टू टोटल है, यहाँ पे पूरा टू आ जाएगा, ठीक है। The number of this AC sold by D two, मतलब number of this AC sold by D two was twice the number of this AC sold by D three, ये डी थ्री से डबल इसने बेचा है। अच्छा टोटल सिक्स लाना है तो टू का डबल फोर होता है और सिक्स हो जाता है, टू फोर ज़ा सिक्स, ये आ गया। अच्छा यहाँ पे टोटल भी इसका टू था, मतलब यहाँ पे जीरो आएगा। अब फोर प्लस टू करूंगा तो ही सिक्स आएगा, ये सिक्स हो गया। और ये देखो कॉलम वाइज भी नाइन आ गया, मतलब मैंने जो किया सही किया। देखो विंडो एसी का पूरा चार्ट अपना भर चुका है, मैंने कहा ना पॉइंट पढ़ते हो आंसर लगाते हो। अच्छा डी वन ने टोटल थर्टीन इन्वर्टर एसी बेचे थे, तो पांच तो इधर आ गया, मतलब आठ इधर आएगा, हो गया थर्टीन। अच्छा इसका स्प्लिट का टोटल टेन है, तो एट प्लस टू ही टेन होता है, ये भी हो गया है ना। और डी थ्री का एक पॉइंट था नॉन इन्वर्टर फाइव बेचे, तो देखो नॉन इन्वर्टर यहाँ पे टू आ गया, थ्री और हो जाएगा तो फाइव हो जाएंगे, ठीक, जितना भर सकते थे। तो नीचे के जितने पॉइंट थे ये भी हमने सब कवर कर लिए, और हमारा सिक्स्थ पॉइंट भी हो गया। Seventh, D three and D four sold equal number of split inverter AC. Split inverter AC यानी डी थ्री और डी फोर का इक्वल है, तो एक्स और एक्स मान लो। And this number was half the number of similar AC sold by D two, यानी ये हाफ है, यानी टू एक्स होगा। तो देखो two x plus x plus x, four x is equal to thirty six minus eight है ना, क्योंकि एट ऑलरेडी आ चुका है, तो four x is equal to thirty six minus eight क्या हो जाएगा, twenty eight, twenty eight four seven four से ट्वेंटी एट, तो एक्स की वैल्यू आ गई सेवन। मतलब अब ये भी मैं लिख सकता हूँ सेवन तो फोर्टीन, सेवन और सेवन, तो डी थ्री का टोटल आ गया टेन। ये दोनों अभी पूरे हो गया लेकिन मैं नहीं बता पा रहा, तो ये दोनों बस ब्लैंक रहेंगे। बाकी सब चार्ट देखो इनके पॉइंट खत्म हुए और हमने सब कुछ भर भी दिया। अब बस सीधे क्वेश्चन पढ़ना था और आंसर लगाना था। बताओ मैंने कितनी सारी बातें कर ली, फिर भी अभी ट्वेल्थ मिनट चल रहा है, मतलब टेन मिनट से कम में ही क्वेश्चन हम कर सकते थे। अब बस question, how many split inverter AC, split inverter AC D two का, डी टू का स्प्लिट इन्वर्टर ये रहा, 14। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? 14। Second, what percentage of AC sold were non inverter type. अच्छा, टोटल एसी तो हमारे पास 60 है, 45 प्लस 15 60 है टोटल एसी। अब इसमें नॉन इन्वर्टर कितने हैं, नीचे देखता हूं, यहाँ पे पूरा लिखा हुआ है। नॉन इन्वर्टर कितने हैं? 9 और 6, 9 प्लस 6 15, 15 है नॉन इन्वर्टर आउट ऑफ 60, यानी वन फोर्थ, वन फोर्थ मतलब 25%, ऑप्शन डी। अगला एट्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। Total number of AC sold by D two and D four. अच्छा, कई बार आपको देख के लगेगा क्या डी टू और डी फोर ही तो हमें नहीं पता, तो हम नहीं बता सकते, लेकिन यहाँ पे आप गलत हो। देखो हमें डी वन और डी थ्री पता है। डी वन ने देखो 5 और 10, डी वन ने टोटल 15 बेचे हैं, डी फोर ने कितने, डी थ्री ने कितने बचे, 2 और 10, 12। तो डी वन और डी थ्री का टोटल कितना हो गया, 15 और 12, पूरा लिख देता हूं, 15 प्लस 12 मतलब 27। अब 60 में से मैं 27 माइनस कर देता हूं, 33। तो एट्थ क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा, 33। चीज में आ गई। हमें इंडिविजुअल नहीं पता, लेकिन टोटल हम बता सकते हैं जो उसने पूछा था। नाइन्थ, इनमें से कौन सा फॉल्स होगा? देखो D one and D three together sold more AC compare to D two D four. देखो ऊपर ही अभी निकाल लिया, डी वन डी थ्री ने बेचा है 27, डी टू डी फोर ने बेचा है 33, है ना, तो उनका कम ही होगा। नेसेसरी फॉल्स बोला था, ए आंसर हो जाएगा। बी सी डी चेक ही नहीं करो, अगर चेक भी करना है तो ऊपर मैंने चार्ट बना के रखा है, उससे आप चेक कर लो, ठीक है। टेंथ, अब बोला डी थ्री और डी फोर ने अगर इक्वल नंबर ऑफ एसी बेचे हैं, है ना, देख लेते हैं इक्वल, इक्वल अगर बेचे हैं, कलर चेंज कर लें ताकि हमें पता रहे हमने कौन सा किया है। तो देखो 15 12 इसका आ गया, 15 और 12, ये डी थ्री किसका बोला था, सॉरी सॉरी मैं वापस, डी थ्री डी फोर का equal number of AC, D three और डी फोर का, तो डी थ्री ने, अच्छा स्प्लिट और इन्वर्टर विंडो तो नहीं लिखा, ये भी देख लेते, नहीं डी थ्री डी फोर का इक्वल है, ठीक है। तो डी थ्री का अगर 12 है तो डी फोर का भी क्या होगा, 12, तो बारह दूनी चौबीस और पंद्रह, है ना। अच्छा इधर 12 लाने के लिए इधर 5 आएगा, सेवन प्लस फाइव ट्वेल्व हो जाएगा। अब इधर five plus three eight plus two ten, ये क्या हो गया, मेरा तो 9 आ रहा है, ये मैंने गलत कैलकुलेशन कर ली, sorry sorry sorry. Seven plus three ten, ten है ना, तो यहाँ पे टेन आएगा ना, वापस से हटाता हूँ, टेन है ना, टेन, यहाँ पे टू टू था तो ये भी थ्री आएगा, तो ये टेन हो जाएगा। तो यहाँ पे ओवरऑल ट्वेल्व था, है ना, तो यहाँ पे भी देखो टू प्लस टेन ट्वेल्व हो जाएगा। अब देखो three plus three six plus two eight plus one nine, अब कॉलम सही हो गया ना, नाइन, तो ये फोर्टीन प्लस वन क्या हो जाएगा, फिफ्टीन, है ना, ये, और इसके टोटल कितने आएंगे, fifteen plus six twenty one, ठीक है। चलो अब देखते हैं क्या बोला है। What was the number of non inverter AC, D two ने नॉन इन्वर्टर एसी कितने बेचे, तो डी टू को नॉन इन्वर्टर एसी तो एक ये वन हो गया और एक ये क्या हो गया फोर, तो वन प्लस फोर क्या आ गया फाइव, ठीक है, ऑप्शन बी। तो टेंथ क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बी। उम्मीद है कि सारे के सारे क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे, है ना। तो अगर क्वेश्चन अच्छे समझ में आ गए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही दो, अभी तक सुन रहे हो तो, ठीक है। तो thanks for watching this video.